हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? होपफुली आप सभी स्वस्थ और मस्त अपने घरों में होंगे और मैं भी ठीक हूँ। यहाँ मैं तैयार हो गई हूँ, पर्स वर्स टांग लिया है और निकलते हैं अब मॉर्निंग वॉक के लिए। तो यहाँ पर सेल्फी ले रही हूँ मैं, तो कैसी लग रही हूँ मैं बताइएगा। और बस अब चलते हैं आगे। और उसके बाद में ये एक ब्लैक ब्लैक स्क्रीन आई थी, पता नहीं क्यों आई थी, और मैं <laughs> एडिट करते टाइम भी इसको काट ना पाई। और चलिए ताला लगा रही हूँ मैं, निकलते हैं और उसके बाद में आकर फिर चाय पियेंगे। चाय की बड़ी लगी रहती है मेरे को, लेकिन मैं चाहती हूँ ताज़ा दूध की ही चाय पीऊँ। कभी-कभी सोचती हूँ मैं रात का दूध रखा हुआ रहता है एक दिन पहले का, उसी की चाय पी लूँ। लेकिन फिर मैं सोचती हूँ कि आके ही पी लेंगे रे बाबा, नया जो ताज़ा दूध आएगा उसी से, उसकी ही बना के। चलिए निकलते हैं। और यहाँ पर जो गंदगी है वो गाइस उसको इग्नोर कीजिएगा। पोर्च में है कि रात को आंधी आई थी, अभी तो घूमने जा रहे हैं, फिर स्वामी जी आकर यहाँ पर धो देंगे। ये देखिए पाइप निकाल के जा रहे हैं, वो पौधों को पानी पिला रहे थे, सोच रहे थे धो दूँ मैं, अभी लेट आऊँगी छत पे ऊपर से, तो वो पहले नीचे आ गए थे, लेकिन मैं आ गई उतर के, तो मैं उनको बोल रही हूँ चलो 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 बाद में आके कर लेना। देखिए तो चलते हैं, चलिए आप भी मेरे साथ बने रहिए। यहाँ पार्क में आ गए हैं, स्वामी जी मेरी क्लिप बना रहे हैं। मैंने इसको फास्ट नहीं किया है गाइस, फास्ट करके भी क्या करती गाइस, फास्ट करते हैं ना तो जो क्वालिटी है वो डाउन चली जाती है। ये सूट है ना मुझे अभी धुला नहीं है ना तो कड़क कड़क लग रहा था, मोटा मोटा सा, इसमें है ना मैं बहुत मोटी नज़र आ रही हूँ। एक बार धुल जाएगा ना ये और प्रेस हो जाएगा फिर सही हो जाएगा। ये कॉटन का है ना इस वजह से। तो स्वामी जी देखिए अब बहुत अच्छा वीडियो शूट कर रहे हैं, तीन चार दिन से कर रहे हैं ना, तो अब उनकी आदत पड़ गई है, उनको अब पता चल गया है कि किस तरीके से वीडियो शूट करना है, तो अब बहुत अच्छे से कर रहे हैं। ये देखिए अब उनका कैमरा ज़्यादा हिल भी नहीं रहा है। और ये देखिए वो खुद ही अब अपने सेल्फी लेते हुए वीडियो शूट कर रहे हैं, तो अब उनको अच्छे से आ गया उनको वीडियो शूट करना। मैंने उनको कहा भी, मैंने कहा सेल्फी लेते हुए भी वीडियो बनाया करो, खुद का भी बनाया करो कभी-कभी, तो उन्होंने शायद बना लिया। मैं घूम रही थी, मोबाइल उनके हाथ में था, मुझे नहीं पता वो अपना खुद का वीडियो शूट कर रहे हैं, लेकिन अच्छा करा है।
मेरे को अच्छा लगा उनका इस बार। नहीं तो आ, कल वाले ब्लॉग में या परसों वाले ब्लॉग में वो बार बार कैमरे को घुमा रहे थे बार बार हिला रहे थे उल्टी सीधी क्लिप ले रहे थे कभी पैरों की तरफ़ क्लिप ले रहे थे लेकिन अभी तो जो है उनका ब्लॉग अच्छा आ रहा है। ये देखिए यहाँ पाइप लग रहा है पानी का। हम लोग देख रहे थे कि एक ब्लॉक भर गया था तो फिर स्वामी जी बोरिंग चल रहा था तो अब पानी एक ही जगह चलता रहेगा तो दो चार पौधों को ही मिलेगा तो स्वामी जी ने उस पाइप को खींच के थोड़ा सा आगे कर दिया ताकि सबको पौधों को पानी मिले। ये देखिए डोगी आ रहा है, इसको भी हम बिस्किट डालते हैं, ये देखिए। और इधर मैं घूम रही हूँ और अभी तो मैं यहाँ मंदिर के यहाँ बैठ गई हूँ, थोड़ी थक गई तो इसलिए, नहीं तो अभी घूम रही थी मैं, रुक गई, डोगी आ रहा था, इतनी देर नहीं था डोगी, और अभी आ गया ना तो फिर मैंने, ये देखिए स्वामी जी पाइप ले जा रहे हैं हाथ से पकड़ के, और वहाँ पर उन्होंने उसको रख दिया ताकि वो दूसरे ब्लॉक में पानी भर जाए। ऐसे कर हम घूम रहे थे, मैंने आज सात चक्कर काटे थे, स्टार्टिंग में दो काटे थे, फिर उसके बाद में पाँच हुए, तीन दिन तक या दो दिन तक लगातार पाँच करे मैंने, और आज सात काटे हैं। अब धीरे धीरे सात करके आठ नौ दस तक आ जाएँगे, बस इससे ज़्यादा नहीं काटेंगे। यहाँ बैठे बैठे हम लोग सेल्फी वाला व्लॉग बना रहे हैं, ये देखिए बहुत अच्छा आ रहा है। मैंने स्वामी जी के हाथ में फ़ोन पकड़ा दिया है, अब बहुत अच्छे तरीके से वीडियो शूट कर रहे हैं स्वामी जी। हाँ हाँ तारीफ़ करनी पड़ेगी। <laughs> बहुत अच्छे कैमरामैन बन गए अब मेरे। ये देखिए, मैंने बोला, मैंने कहा एक आधा है ना फ़ोटो क्लिक कर लीजिए, जो ऊपर लगाते हैं ना अपन, उसके लिए। ये देखिए यहाँ पर, वाह, अब मैंने पकड़ लिया। मंदिर के बाहर बैठते हैं ना और ब्लॉग शूट करते हैं ना तो बहुत ही अच्छा, मतलब सेल्फी शूट करते हैं ना, बहुत अच्छी आती है। तो चलिए अब आप भी हमारे साथ आगे की ओर चलिएगा। जब दूध लेने जाते हैं ना तो वहाँ पर बहुत सारे बच्चे हैं ना क्रिकेट खेलते हुए नज़र आते हैं, क्योंकि शायद संडे, शनिवार संडे छुट्टी रहती होगी उन लोगों की, तो बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे वहाँ पर है ना क्रिकेट खेलते रहते हैं। इतना नज़दीक से तो मैं ब्लॉग नहीं बनाती हूँ, मतलब वीडियो शूट नहीं करती, लेकिन आ ही जाते हैं वहाँ, दाना वाना डालते हैं ना तो हम कैमरा घुमा देते हैं तो वो आ जाते हैं वीडियो के अंदर। यहाँ पानी वानी पी लिया है, ये देखिए।
मैं पता नहीं क्यों गुस्सा हुई थी उनके ऊपर।
खोलो इधर ही। कैमरे में दिखाते हुए खोलो।
पता नहीं <laughs> क्या बड़बड़ कर रही हूँ मैं, मुझे नहीं मालूम। पर मैं उनके ऊपर गुस्सा हुई थी, या तो उन्होंने पानी नहीं पिया या कोई न कोई लफड़ा था। अब देखिए यहाँ पर डोगी आ गए हैं, इनको हम बिस्किट डाल रहे हैं ना, तो ये बिस्किट खाएँगे नहीं, आप देखिएगा ये बिस्किट को छुपाएँगे।
तो रोटी खाते होंगे। मैं
एक डोगी है तो वो उठा के उस बिस्कुट को कचरे में छुपा देगा।
तो मेरे क्यों पीछे पड़ रहा है भाई?
वो शायद इस तरीके से करके और वो बाद में जब भूख लगेगी तब उस उस बिस्कुट को वहाँ से निकाल के बिस्किट को खाएगा। ये देखिए, ये छुपा रहा है।
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड।
ये ऐसे खुले पड़े थे बिस्किट, इनको सबको उसने मिट्टी डाल रहा है।
नहीं अब चलना है। के काटे?
ये देखिए इस तरीके से।
धूप तो निकला है यार।
बड़ा अकलमंद है यार जानवर।
हाँ लो लो ना। एक वीडियो लो।
मतलब इंसान से जानवर, इंसान से ज़्यादा तो जानवर अकलमंद है।
नहीं मुझसे नहीं लिया जा रहा हिल रहा है। ये ये जल्दी हाथ में
ये देखिए ये देखिए। हो सकता है इसके बच्चे हों, बच्चों के लिए छुपा रहा हो हो सकता है, लेकिन बड़ा अकलमंद है भाई।
दबा दिया।
ये देखिए, मैं तो देख के दंग रह गई, पूरा वीडियो शूट करा मैंने। और मैं सोच रही थी ये क्लिप जोड़ूं कि ना जोड़ूं, लेकिन मैं सोच रही हूँ जोड़ ही दूँ, ताकि आपको भी पता चले कि एक जानवर भी कितना अक्लमंद होता है।
देखो आहा पानी का मज़ा ये।
और यहाँ पर ये देखिए, ये मैं हम पानी पीने गए थे, तब वो कुत्ते को डाला था और उसके बाद में उन्होंने पाइप फिर से सरकाया है स्वामी जी ने। तो चलिए अब हमें ना निकलते हैं। अब हमें सब्ज़ी शायद ली थी या नहीं ली थी, आगे व्लॉग में बने रही है क्योंकि ये दो दिन पुराना व्लॉग है तो मुझे इतना अच्छा ठीक से याद नहीं है। आ, मैंने तरबूज तो कल ही ले लिया था, आज शायद खीरा भी नहीं लिया था शायद, पर मैं हाँ लौकी ली थी मैंने, लौकी और भिंडी ली थी। तो चलिए बने रहिए, यहाँ पर मैं वीडियो बना रही हूँ। और ये देखिए ये बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, मैंने चारों तरफ मोबाइल को घुमा दिया है। स्वामी जी दूध लेने गए, इतनी देर में मैंने वीडियो यहाँ का बना लिया है। ये देखिए एक ही एक जगह के वीडियो आपको ना दिखे, इसलिए हम अलग-अलग पार्कों में भी जाएंगे। और ये देखिए डोगी आ गए हैं दोनों, ये देखिए, ये देखिए शेरू आ गया है। और मैं सोच रही हूँ इसका क्या ना, देखो देखो देखिए ये, ये सलामी दे रही है, देखिए इस तरीके से। अब देखिए अब दूसरा पैकेट खोलेंगे और इसको देंगे। ये देखिए, ये देखिए स्वामी जी के जाते ही आ जाते हैं, ये बहुत ही प्यार करते हैं। और हम कई सालों से दूध ले रहे हैं और ये कई सालों से आ रहे हैं। पहले तो ये कुतिया ही आती थी, अकेली थी, और फिर ये बाद में देखिए सलामी दे रही है। देखिए अब आप बताइएगा ये क्या कर रही है। देखिए प्यार करती है, इस वजह से ये ऐसे करते हैं शायद जानवर। ये देखिए मेरा तो ये मानना है कि इंसानों से ज़्यादा जानवर वफादार होते हैं।
इंसान, आप कुत्ता पाल लीजिए, वो वफादार निकलेगा, लेकिन इंसान धोखा ज़रूर देगा। इंसान अपना काम होने के बाद दूध में से मक्खी की तरह निकाल के फेंक देता है। जब उसके, उसका स्वार्थ पूरा हो जाता है और अपनी बाटी सेकता रहता है, और जब स्वार्थ पूरा हो जाता है तो वो एक मिनट क्या, एक सेकंड नहीं लगाता। एहसान तो बहुत दूर की बात है मानना, इज़्ज़त करना तक भूल जाता है, जबकि क्या ही बोलूँ मैं आपको। तो इंसान से ज़्यादा तो कुत्ते हैं ना, वफादार होते हैं तो एक कुत्ता पाल लेना चाहिए, ताकि है ना, वो वफादारी तो करेगा, लेकिन इंसान जो है, अगर आप कितना भी सीना फाड़ के अगर हनुमान जी भी बन गए, हनुमान जी ने फाड़ कर सीना राम सीता जी के दर्शन कराए थे, लेकिन अगर इंसान है ना, कोई हनुमान जी भी बन गए और सीना फाड़ दिया ना उसके लिए, तब भी वो वफादार नहीं रहेगा। कितना भी कर लो आप, कितना भी कर लो, जो इंसान है ना, जिसकी आदत पड़ जाती है ना, वो वैसा ही रहेगा। इसलिए बोल रही हूँ कि इंसान से ज़्यादा वफादार तो जानवर हैं और बहुत ही समझदार हैं और कम से कम जो कुछ उसको खिलाता है, कुछ देता है, कम से कम वो उससे, उसके वफादार बने रहते हैं। पास में आके खड़े हो जाते हैं, खाते भी नहीं हैं, स्वामी जी हाथ फेरते हैं, सिर पे प्यार करते हैं तो मतलब इतना अच्छा महसूस होता है। तो एक कुत्ता पालना बेहतर है इंसान से ज़्यादा तो। इंसान धोखेबाज है, दगाबाज है, एहसान फरामोश है मतलब ही है, लेकिन जानवर नहीं है। हे भगवान, कैसा कलयुग आ गया है आज के ज़माने में कि इंसान इतना मतलबी हो गया है कि मतलब क्या ही बताऊँ मैं आपको, उदाहरण भी क्या ही दूँ कि इंसान इंसान का भी मतलब दुश्मन हो गया है। यहाँ पर ये हम फोकस में गए थे और सब तरह के आइटम यहाँ पर मिलते हैं। मैंने आइसक्रीम लिए बेटे के लिए। मैंने पूछा है भाई साहब से, भाई साहब एक क्लिप निकाल लूँ क्या यहाँ पे? भाई साहब बोले ले लीजिए। तो ठीक है, यहाँ पर ये पतिदेव है ना, हाय हेलो कर रहे हैं। और आज मैंने दही छाछ नहीं लिया क्योंकि दही रखा है मेरा जमा हुआ। और बेटे ने भी मना कर दिया था कि मम्मी वो ये वो ही खा लूँगा जमा हुआ। तो खाली स्वामी जी ने लिया है छाछ। और ये देखिए यहाँ पर ये लिया ही आइसक्रीम में और जहाँ सब्ज़ी ली थी वहाँ पे मैंने वीडियो शूट नहीं किया तो भूल गई। बाकी लौकी भिंडी में लाई हूँ। बस उनको धो के रख दूँगी चलनी में, जब सूख जाएँगे तब फ्रिज में रखूँगी। और मैं आते ही जो धो के सबसे पहले सब्जियों को रखती हूँ, आदत ही पड़ गई। कोरोना जब से आया है ना, तब से मेरी आदत ही पड़ गई इस चीज़ की कि मैं धोकर पहले जाली में उसको रखती हूँ, सुखाती हूँ, तब फ्रिज में रखती हूँ। ये मेरी आदत पड़ गई है। यहाँ मैं स्वामी जी को पता नहीं क्या क्या बोले जा रही हूँ, पता नहीं किस बात पे बात कर रही हूँ। और हाँ मैं गुस्सा हो रही हूँ। स्वामी जी के बोले कि मैं पाइप नीचे डाल रहा, डाल रखा है तो मैं नीचे धो के आ रहा हूँ, पौधों को पानी दे रहा हूँ। तू जितने है ना आ, तेरी इच्छा है तो नहा ले धो ले और फ्रेश हो जा, और नहीं तो रेस्ट कर या भजन सुन, मैं आ रहा हूँ। तो मैंने बोल दिया, मैंने कहा आप है ना चाय बना दो पहले, मैं चाय के बिना नहीं रह सकती, मेरा सर दर्द चालू हो जाएगा। तो मैं उनको वही कह रही थी कि आप बना रहे हो तो ठीक, नहीं बना रहे हो तो फिर मैं हनी को बोलूँ वो बनाएगा, क्योंकि वो तो भरोसे में है कि पापा बना देंगे शायद। और यहाँ पर ये देखिए, मैंने कहा ना मैं फली भिंडी फली भिंडी नहीं सॉरी भिंडी और लौकी लाई हूँ, और ये अलग अलग वैरायटी की आइसक्रीम लाई हूँ। क्या पता बेटे को पसंद आएगी कि नहीं आएगी, ये लोकल ही है वैसे तो, लेकिन मेरे समझ में आई जो मैं ले आई, ताकि क्या है अगर उसको जो पसंद आएगी ना उसी का फ़ोटो खींच लूँगी कवर का, तो अगली बार से वही ले आऊँगी। और रसना का पैकेट नहीं मिला, आ, बेटा बोल रहा था मम्मी रसना नहीं लाए, उसको ठंडे का शौक है। यहाँ ये बादाम गलाया था, बादाम में क्या है चने और मूंग मोट डालना भूल ही जाती हूँ मैं रोज ही यार। और यहाँ पर ये स्वामी जी ने चाय बनाई, ये पोहे। तो चलिए करते हैं नाश्ता। और मुझे मम्मी के हाथ के पोहे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, मम्मी ने उस दिन बनाए थे पोहे। हाँ हाँ, मुंह से मेरी मम्मी के हाथ की सब्जियां और पोहे का मतलब स्वाद ही नहीं जा रहा है। अब आप ऐसे मत बोल देना कमेंट करके कि आप रोज़ रोज़ ही रोज़ रोज़ ही मम्मी मम्मी नाना जी नाना जी का नाम लेते रहते हो। तो जी हाँ, जो नाम के लायक होगा तो उसका नाम ही लिया जाएगा। और भाई माँ तो माँ होती है, और माँ के हाथ का स्वाद दिमाग में से जाता ही नहीं है। कौन ऐसा बंदा होगा वाहिद जो अपनी माँ को याद नहीं करेगा। माँ तो माँ, एक हजारों में मेरी माँ, मेरी माँ, मेरी माँ। I love you mummy. मैं तो यहाँ सोशल मीडिया के थ्रू ही आपके पास संदेश भेज रही हूँ, मम्मी भी वीडियो भी देखती है। I love you so much mummy. कोई गलती हो जाए कभी तो माफ़ कर देना इस बेटी को। I love you so much.
गलती हो जाए तो जूते मार लेना ना मम्मी, आपका तो चप्पल मेरा सर है ना mummy ji. I love you so much. इस एज में भी मेरी मम्मी है ना बहुत एक्टिव है, भगवान उनको हमेशा खुश रखें और ऐसे ही एक्टिव उनको बनाए रखें। Thank you so much सभी का। और यहाँ अब मैं भजन चला रही हूँ और अपनी जो है चाय एंजॉय करूँगी। ये देखिए, मैं ना बिस्तर पे बैठ के चाय तो पी लेती हूँ, लेकिन मैं खाना नहीं खाती हूँ। बहुत कम चांस है तो जो है मैंने खाना खाती हूँ। मैं कुचील में खाया था खाना, वो भी मम्मी का पैर पैर में दर्द था, मम्मी से बैठा नहीं जाता। मम्मी वैसे ऊपर ही बैठ कर खाना खाती है टेबल कुर्सी पे, मेरी वजह से ज़मीन पे बैठ गई। तो फिर एक दिन दो दो दिन तो खा लिया, फिर मैंने मना कर दिया, मैंने कहा चलिए अपन है ना ऊपर ही बैठ के खाना खाते हैं। तो आ जाइए आप सब भी पोहे और चाय का मज़ा ले लीजिए, आप भी आ जाइए खा खा लीजिए। और वैसे है ना रसोई के बाहर एक तख्ता लगा रहता था मम्मी के, पता नहीं उन्होंने उसको पीछे क्यों रखवा दिया, अब वो ऊपर लाना है। तो ऊपर भी बोल के तो आई हूँ मेरे भाई से मैं कि वो तख्ता ऊपर रखवा देना, और कई काम भी बोले हैं मैंने, एग्जॉस्ट लगवाना है मम्मी की रसोई में, और वो फ्रंट वाला जो फैन होता है वो लगाना है, थोड़ा सिंक बड़ा करना है मम्मी का, सिंक बहुत छोटा है और कोने में घुसा हुआ है तो पीठ में दर्द होता है। जब मेरे होने लग गया तब मुझे एहसास हुआ है कि मम्मी का क्या हाल होता होगा, तो मैंने कहा बड़ा लगवा देना। और भी कई चीज़ें मेरे को याद नहीं आ रहा, मैंने कई काम बताए थे। हाँ, बर्तन का छीका लगाना है एक, मेरे पास पैसे तो हैं लेकिन लेके कौन आए यार, पैसा ही सब कुछ नहीं होता है। एक जिम्मेदारी भी बहुत बड़ी चीज़ होती है, जाकर लाना किशनगढ़ से और फिर लगाना। हमारे यहाँ पर तो क्या है, जयपुर में तो बस निकले और दुकानों पे मिल जाता है, लेकिन वहाँ कुचील में तो क्या है कोई चीज़ मिलती नहीं है। वहाँ पे तो क्या है किशनगढ़ जाना पड़ता है। एक मेरी मम्मी की अलमारी भी लूँगी मैं, और मैं सोच रही थी कि कभी भविष्य में सोफ़े भी लाकर वहाँ पर रखूँगी कुचील में। मेरे नाना जी का जो घर है वहाँ पर अगर मैं कुछ लाती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छी फीलिंग आती है मन में। तो चलिए यहाँ पर चिड़िया का खाना मैंने निकाल लिया है, अपन खाते हैं वैसे जैसे नाश्ता करा मैंने, और बस मैं चिड़िया का भी खाना रख देती हूँ। और चाय नहीं पीती जब तक मेरे दिमाग की बत्ती गुल रहती है। <laughs> जब दिमाग की बत्ती तभी मेरी चलती है जब मैं चाय पी लेती हूँ बस। तो फिर यहाँ पर मैंने रख दिया है दाना, और ये देखिए, अरे सूखा वाला मैं लेके जा रही हूँ, एक में कर देती हूँ। सूखा वाला मैं इसलिए रखती हूँ गाइस कि मैंने जब कुछ नहीं होता है तो चिड़िया इसको लेके और पानी में डबो के और फिर इसको खाती है। मैंने उनको खाते हुए देखा है, इसलिए मैं नहीं उठा रही हूँ। और मैं यहाँ पर मेरा तांबे का जग है, मैं तांबे के जग में पानी भर के फिर आटा लगाती हूँ। ऐसा सुना है कि तांबे के जग में पानी भर के आटा लगाना चाहिए। वैसे तांबे का जग का पानी अपन को भी पीना चाहिए, रात में भर देना चाहिए, सुबह पीना चाहिए, इससे पेट साफ रहता है और आंखें की ज्योति भी बढ़ती है, शायद मैंने ऐसा सुना है। और अब यहाँ पर मैंने उसका कुल्हड़ भर दिया है चिड़िया का, और ये थोड़ा सा गेट पे डाल दिया है। सुबह सुबह गेट पे डालना चाहिए ना एक लोटा पानी, तो मैंने डाल दिया है और चिड़िया का भी पानी भर दिया है, तो दाना पानी चिड़िया का हो गया है। तो चलिए अब तो साफ सफाई करते हैं। यहाँ बिस्किट बता रही हूँ मैं। और चलिए ये बादाम के छिलके, आज बादाम स्वामी जी ने छिलके खा लिए और छिलके डाल देते हैं डस्टबिन में। और चलिए पुदीना वगैरह उल्टा सीधा कर देते हैं, थोड़ा सा सूख जाए ना तो इसको पीस के भर दूंगी मैं। मैं धूप में नहीं सुखाती, धूप में सुखाने से इसका कलर फेड हो जाता है, ये बिल्कुल ग्रीन नहीं रहता है। और यहाँ पर स्वामी जी को स्पून दे दी, अब वो पोहे खाएंगे, पेपर अखबार पढ़ेंगे और बस अपने काम पर लगेंगे। यहाँ पर मेरे ये कल वाले कपड़े पड़े हैं जो कल मैंने वॉशिंग मशीन लगाई थी ना, तो ये सारे सोफे पे सेट करने हैं, तय करने हैं और सब्जियां धोनी है। हाँ मैं पालक भी लाई थी, सॉरी अभी सब्जी देखी ना तब मुझे याद आया, क्योंकि मैंने पालक को नहीं धोया था, ऐसे ही फ्रिज में रख दिया था, साफ़ करूँगी नहीं तो उसमें पानी छोड़ देगा ना पालक, तो ख़राब हो जाएगा। यहाँ मैं मेरे ये सामान बता रही हूँ, इसको पनीर के फूल बोलते हैं। और ये वो जूस है जो मैं कल व्लॉग में नाम ले रही थी। ये सिया सीड्स हैं, इनको एक चम्मच रात को भिगो दो और सुबह खा लो। और ये जामुन का जूस है और ये नीम गिलोय की गोली है और ये नीम की गोली है। मैं आपको सभी को बता रही थी कि मैं ये चीज़ें खाती हूँ। तो जी हाँ, मैं रोज़ डेली तो ये चीज़ें नहीं खाती, लेकिन नीम गिलोय की गोली मैं कोरोना से डेली खाती हूँ। जब कोरोना में क्या है, ऐसे बोलते थे कि नीम गिलोय की गोली, गोली खाने से ना इम्यूनिटी तेज होती है, जो बीमारी होती है ना वो जल्दी से पकड़ती नहीं है शरीर को, और डायबिटीज़ वालों की इम्यूनिटी क्या है कमज़ोर हो जाती है। तो मैंने नीम गिलोय स्टार्ट किया था, तो देखिए 2020 में कोरोना आया था, जब से चार साल से मैं खा रही हूँ। यहाँ स्वामी जी कार और स्कूटी धो रहे हैं। मैंने बोला था ना रात को आंधी आई थी तो पोर्च वगैरह सब खराब हो रहे थे, तो स्वामी जी को लग रहा था बस धोऊं धोऊं धोऊं, वो तो मेरे कहने से, और मैंने डांट दिया, मैंने कहा पहले आप नाश्ता कीजिए उसके बाद में जाइए, मुझे भी चाय दीजिए और आप भी नाश्ता कीजिए। यार पेट में कुछ होएगा, भूखे पेट ना होए भजन।
बोलते हैं ना, भूखे पेट तो वज़न भी नहीं होता और वो लगे रहते हैं काम करने में, है ना। अभी मेरे को घुमा के लेके आए हैं और इतना काम करते हैं तो मैं उनको बोल रही थी, मैंने कहा भूखे पेट तो भजन भी नहीं होते, आप नाश्ता कर लीजिए, उसके बाद में जाइए, आराम आराम से काम कर लीजिए। क्यों वो फिर उनको शॉप भी निकलना रहता है, नौ, साढ़े नौ से क्या है, उनके फ़ोन आने स्टार्ट हो जाते हैं दुकान के शॉप के। तो बस अभी यहाँ पर ये गाड़ी धो रहे हैं। अब आप ये भी सोचोगे कि गाड़ी धोने वाला भी बोल रही थी, झाड़ू पोछे, बर्तन, कपड़े, डस्टिंग वाली लगा रखी थी तो गाड़ी धोने वाली भी लगा लेना चाहिए इनको। हाँ आसपास में धोने वाले लग रहे हैं, लेकिन स्वामी जी को अपना काम खुद करना, सेल्फ करना अच्छा लगता है। तो वो रोज़ रोज़ तो गाड़ी धोते नहीं है। जब गंदी दिखती है ना, तभी धोते हैं। तो और वो।